Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शिल्पा और आज मैं आपके साथ जशन के हेयर्स की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। Most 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 requested video है। मुझे बहुत टाइम से रिक्वेस्ट आ रही है कि जशन की आप कोई अच्छी सी वीडियो हमारे साथ शेयर करें, हेयर से रिलेटेड कोई अच्छी सी वीडियो शेयर करें। तो फ्रेंड्स, आप सबकी रिक्वेस्ट पर आज मैं वीडियो शेयर करने लगी हूँ। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको पता है कि जशन जूड़ा करता है, तो उसका जूड़ा ओपन किया था और जब सारे बाल बैक साइड पे किए तो बालों में टेंगल्स बहुत ज़्यादा पड़ गए थे। और आप सबको पता है कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, इतनी गर्मी में वो, वो कोई भी हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर करने के लिए बिल्कुल भी नहीं मान रहा था। बहुत मुश्किल से मैंने उसे मनाया है, एसी लगाकर उसे बिठाया है कि ताकि उसे बिल्कुल भी गर्मी ना लगे, क्योंकि उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, इस वजह से बिल्कुल भी वो वीडियो बनाने के लिए नहीं मानता। बट आप सबकी रिक्वेस्ट पर मैं आज उसके हेयर की वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सिंपल दो ब्रेड्स बनानी है और रिबन लगाने हैं। गर्मियाँ हैं तो स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है और उसके बाल आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा लंबे हैं और ट्रस्ट मी गाइस, उसके बाल आगे से और ज़्यादा लंबे हो गए हैं। मतलब पहले ही उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबे थे, अब उसके बाल और भी ज़्यादा लंबे हो गए हैं, लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। मैं उसे हेयर वॉश करवाती हूँ, उसका जूड़ा करती हूँ तो मुझे पता लग जाता है कि बाल आगे से ज़्यादा हैवी हो गए हैं, आगे से ज़्यादा और लंबे हो गए हैं। तो बालों की केयर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है, मुश्किल हो रही है बालों की केयर करने के लिए, क्योंकि गर्मी है, गर्मियों में इत, इतना ज़्यादा वो बड़ा भी नहीं है, सिर्फ दस साल का है और मतलब इतने छोटे बच्चे के लिए इतने बड़े बालों को संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है बालों की केयर करना। बट फिर भी जितनी हो सके हम उसके बालों की अच्छी सी केयर करते हैं। तो सिंपल सबसे पहले ब्रेड बना रही हूँ, सेंटर पार्टीशन किया है और ब्रेड बना रही हूँ। अब मुझे इस पर रिबन लगाना है। जैसे हम स्कूल टाइम में हेयर स्टाइल करते थे, मतलब जब स्कूल जाते थे तो ऐसे ही हम रिबन लगाते थे, करेले करते थे। तो बस करेले नहीं इस बार करने, थोड़े सी थोड़ा सा चेंज किया है। तो अब मैं रिबन को इस तरह से ब्रेड पे लगा रही हूँ।
और भी वीडियोस मैं शेयर करूँगी जशन की, हेयर वॉश की या फिर हेयर स्टाइल की, ऑयलिंग, हैवी हेयर ऑयलिंग की। आप सब जशन की वीडियोस काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं उसकी वीडियोस पर। Thank you so much उसकी वीडियोस को इतना ज़्यादा पसंद करने के लिए। तो देखिए कुछ इस तरह से रिबन को मैंने बालों में अच्छी तरह से लगा लिया और अब लास्ट में ऐसे इसे बंद कर देना है। तो इसे अब मुझे इसे इस ब्रेड को ऐसे ही छोड़ देना है, इसे मैंने फोल्ड नहीं करना है। अब मुझे दूसरी ब्रेड बनानी है। बाल बहुत जल्दी इसके लंबे होते हैं, हम इतनी कोशिश करते हैं कि हमारे बाल लंबे हो जाएं, अच्छे शैम्पू भी यूज़ करो, ऑयलिंग भी करो, बट इतनी जल्दी हमारे बाल लंबे नहीं होते जितनी जल्दी जशन के बाल लंबे होते हैं। जशन के बालों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी है क्योंकि हर टाइम ऑयलिंग करके रखता है, हर टाइम मतलब हफ्ते में दो बार ऑयलिंग ज़रूर करते हैं हम उसके बालों की। केयर बहुत ज़्यादा है बालों की, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हैं, काफ़ी ब्लैक है, डार्क ब्लैक है और काफ़ी हैवी हैं उसके बाल। लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है बालों की। और गर्मियों की वजह से बालों को संभालना तो अभी बहुत ज़्यादा मुश्किल है, हेयर वॉश करवाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। उसके बाद जब पाँच छः घंटे उसे बाल खुले छोड़ के रखने पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा वो आ, मतलब उस टाइम इरिटेट हो जाता है कि बस अब जल्दी से मेरा जूड़ा कर दो, बालों को कवर कर दो। तो वो हर काफ़ी ज़्यादा मुझे कमेंट आते हैं कि आपका बेटा जूड़ा क्यों करता है। तो फ्रेंड्स, मैं एक सिख फैमिली से बिलोंग करती हूँ। मैंने अपनी बड़ी काफ़ी सारी वीडियोस में बताया हुआ है कि मैं एक सिख फैमिली से बिलोंग करती हूँ, मेरा बेटा सिख है, इस वजह से हम उसका जूड़ा करते हैं। उसके इतने अच्छे लंबे बाल हैं। और कई लोग ये भी कमेंट करते हैं कि आप अपने बेटे के बालों को ट्रिम करोगे तो नहीं फ्रेंड्स, मैं उसके बालों को कभी भी ट्रिम नहीं करूँगी। हाँ, उसके पापा के बाल मतलब उनकी कटिंग है तो शुरू से उन्होंने नहीं बाल रखे हैं, बट बेटे के बाल रखे हैं हमने। हमारे घर में जितने भी बॉयज़ हैं सबके बाल लंबे हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि दूसरी भी ब्रेड मैंने बना दी है और उस पर भी रिबन लगा दिया है। वाइट मैंने रिबन लिया है। अब जो इधर वाली ब्रेड है उसको मैंने उस साइड पे ये देखिए कवर कर दिया है। इस तरह से एक हेयर स्टाइल बना लिया है। आपने देखा होगा, बड़ा अच्छा लगता है ये वाला हेयर स्टाइल, गर्ल्स गर्ल्स करती हैं। और जो दूसरी साइड वाली ब्रेड है उसे मैंने इस साइड पे ऐसे बना लिया है।
तो कुछ इस तरह की इसकी लुक है। काफ़ी अच्छा लग रहा था ये हेयर स्टाइल, गर्ल्स पे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं इसकी लास्ट लुक कुछ इस तरह से आई है। काफ़ी अच्छा लग रहा था हेयर स्टाइल। स्कूल टाइम पे तो बस करते थे, कभी फुल कर लिया, कभी मतलब कि करेले कर लिए, कभी हाफ कर लिए, ऐसे कोई ना कोई हेयर स्टाइल करते रहते थे। तो बस वही टाइम अब फिर से याद आ रहा था। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलूंगी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।